Welcome to YouTube channel YRS Class में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, प्रश्नावली वन में प्रश्न नंबर आठ तक इसके पहले के वीडियो में मैंने अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा दिया था। आइए दोस्तों, प्रश्नावली वन ई का प्रश्न नंबर नौ और प्रश्न नंबर दस इस पूरे वीडियो में हम अच्छे तरीके से सीखने वाले हैं। अब दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ आपके सामने यहाँ से कह रहा है, बिना भाग विधि के पंद्रह बटे चार प्लस पांच बटे चालीस को दशमलव रूप में व्यक्त करें। दोस्तों, जहां पर दो परिमेय संख्या दिया है, पंद्रह बटे चार है और पांच बटे चालीस का दोस्तों योग दिया है। और दोस्तों, हमें करना क्या है, इसको हमें दशमलव रूप लाना है, लेकिन दोस्तों शर्त क्या है, बिना भाग दिए बिना हमें इसे दशमलव रूप में व्यक्त करना है। अब दोस्तों यहां से लिखेंगे, दिया है पंद्रह बटे चार प्लस पांच बटे चालीस। जैसा कि दोस्तों आपको पता होना चाहिए, जब दशमलव रूप बिना भाग विधि के कहे तब दोस्तों हमें हर का जो अभाज्य गुणनखंड होना चाहिए, दो की घात यानी पांच घात यम होने के साथ साथ दोस्तों घात दोनों का बराबर होना चाहिए। दो की घात और पांच की घात दोस्तों हमेशा बराबर होना चाहिए, तभी दोस्तों हम बिना भाग विधि के दशमलव रूप में ला सकते हैं। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से लिखेंगे पंद्रह दोस्तों बटे चार आपका है ना। अब दोस्तों करते क्या है, चार को जब हम काटते हैं यह दोस्तों केवल दो की घात दो बार कट जाता है और दोस्तों इसमें तो पांच आया ही नहीं। अब दोस्तों करते क्या है, जब तक दोनों दो और पांच की घात सेम नहीं होगा तब तक दशमलव रूप में हम नहीं ला सकते हैं। इसलिए दोस्तों करना क्या पड़ता है, पांच की घात दो से हर में गुणा और दोस्तों पांच की घात दो से अंश में गुणा करना पड़ेगा। अब दोस्तों फिर लगाएंगे प्लस का निशान, दोस्तों पांच बटे दोस्तों क्या होगा आपका चालीस है, और दोस्तों जो आपका चालीस है यह दोस्तों जब इसे काटते हैं दो की घात तीन और दोस्तों पांच मिलेगा, तो दोस्तों दो की घात तीन गुणे पांच घात दोस्तों एक मिलेगा। क्योंकि दोस्तों दो घात तीन का मतलब आठ होता है और दोस्तों आठ पंचे चालीस हो गया। अब दोस्तों इसमें दो की घात तीन, घात तीन यहाँ पर, घात यहाँ पर एक है। अब फिर भी क्या करते हैं, दोनों की घात बराबर करेंगे, पांच घात एक है, अगर दोस्तों पांच घात दो से हम गुणा कर दें तो दोस्तों गुणे में पांच पांच आधार हो जाएगा, दो एक तीन, अर्थात दो की घात तीन और पांच घात तीन आपस में बराबर हो जाएगा। अब दोस्तों पांच घात दो से दोस्तों हम अंश में भी गुणा करेंगे यहाँ से। अब दोस्तों क्या होगा, यहाँ से ध्यान से देखिएगा जरा, और दोस्तों पंद्रह को ऐसे लिख दिया, और दोस्तों पांच का वर्ग होता है पच्चीस, और दोस्तों बटे में क्या होगा, गुणे में आधार अलग अलग है, घात बराबर है, इसलिए दोस्तों दो पंचे क्या होगा दस, और दोस्तों इसकी घात आपका दो हो जाएगा। प्लस दोस्तों क्या होगा पांच गुणे पांच का दोस्तों वर्ग होता है पच्चीस बटे दो की घात तीन गुणे पांच की घात दो एक दोस्तों तीन हो गया। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों जब पंद्रह का गुणा हम पच्चीस में कर देते हैं तब दोस्तों तीन सौ पचहत्तर मिल जाता है, और दोस्तों दस घात दो का मतलब सौ होता है। और दोस्तों प्लस में पच्चीस पंचे दोस्तों एक सौ पच्चीस होता है, और यहां से दो पंचे दस की घात दोस्तों तीन हो जाएगा। अब दोस्तों करना क्या है, यहां से तीन सौ पचहत्तर को ऐसे लिखेंगे बटे दोस्तों आपका सौ है प्लस दोस्तों एक सौ पच्चीस बटे दोस्तों दस घात तीन का मतलब होता है एक हजार। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से अगर दोस्तों बटे में आपका दो जीरो है तब दोस्तों दशमलव के बाद केवल दो ही अंक होना चाहिए। दोस्तों तीन सात पांच को लिख दिया, अगर दोस्तों हर में दो जीरो है तब दोस्तों दशमलव के बाद केवल दो ही अंक होगा, जैसा कि दोस्तों दशमलव के बाद केवल सात और पांच दो ही अंक है। अब दोस्तों प्लस ये हो गया और दोस्तों बटे में तीन जीरो है, तब दोस्तों क्या होगा, दशमलव के बाद केवल दोस्तों तीन अंक होगा, जैसा कि दोस्तों दशमलव के बाद केवल तीन अंक एक दो पांच है। अब दोस्तों करते क्या है, तीन दशमलव सात पांच में हम दशमलव एक दो पांच को जब जोड़ देते हैं तब दोस्तों आ जाता है तीन दशमलव आठ सात पांच। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाता है। यानी दोस्तों तीन दशमलव सात पांच में जीरो दशमलव एक दो पांच को दोस्तों हम जो, जोड़ रहे हैं। दोस्तों पांच होगा यहां से, पांच दो आपका सात होगा, सात एक दोस्तों आठ होगा, दशमलव लगा दिया दोस्तों और यहां से आ गए तीन। यानी दोस्तों जब तीन दशमलव सात पांच जीरो में हम दशमलव एक दो पांच को जोड़ देते हैं तब दोस्तों तीन दशमलव आठ सात पांच आपका आंसर आ जाता है। यही दोस्तों तीन दशमलव आठ सात पांच पंद्रह बटे चार प्लस पांच बटे चालीस को जोड़ने पर बिना भाग दिए दशमलव रूप आ जाता है। तो आशा करते हैं दोस्तों प्रश्नावली वन ए का प्रश्न नंबर नौ अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों प्रश्न नंबर दस जो कि इस पूरे प्रश्नावली का अंतिम प्रश्न होगा। अब दोस्तों प्रश्न नंबर आपका दस आपके सामने यहां से कह रहा है, परिमेय संख्या दो सौ सत्तावन बटे पांच हजार के हर को दो की घात यन गुणे पांच घात यम के रूप में लिखिए। इसके बाद बिना वास्तविक विभाजन के अर्थात बिना भाग दिए इसका दशमलव पर सार लिखिए। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से लिखेंगे दिया है।
क्या दोस्तों लिखते हैं, दिया है दो सौ सत्तावन बटे पांच हजार। हमेशा दोस्तों दो की घात यन पांच घात यम के रूप में लाने के लिए हर का मान उसका अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना पड़ता है। जब दोस्तों पांच हजार को हम काटते हैं तो यह दोस्तों दो से कटे कितनी बार पे, तीन बार पे, दो की घात तीन होगा। और दोस्तों ये पांच से कटता है चार बार पे, यानी दोस्तों जो आपका पांच हजार है जब इसको काटते हैं तब दोस्तों ये दो से कटेगा तीन बार पे और दोस्तों पांच से कटता है चार बार पे। अब दोस्तों यहां से लिखेंगे अतः, अतः दो सौ, दो सौ सत्तावन बटे पांच हजार का हर दो की घात यन गुणे पांच घात यम के रूप का है। ठीक दोस्तों, जहां दोस्तों यन का मान आपका तीन होगा और दोस्तों यम का मान क्या होगा, चार होगा। यही दोस्तों पहला आंसर तो आपको मिल गया। अब दोस्तों करना क्या है, इसी संख्या दो सौ सत्तावन बटे पांच हजार का बिना वास्तविक विभाजन के दशमलव प्रसार आपसे पूछ रहा है। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से लिखेंगे इसलिए दो सौ सत्तावन बटे तो दोस्तों दो की घात तीन है और दोस्तों क्या है, पांच घात चार है। हमेशा दोस्तों दशमलव रूप बिना भाग दिए हमें जब ज्ञात करना होता है तब दोस्तों दोनों का घात बराबर करते हैं। तो दो की घात तीन है, पांच की घात चार है, घात चार यहाँ पर, घात यहाँ पर तीन है। तो दोस्तों दो की घात हमें एक से गुणा करना पड़ेगा यहाँ पर भी, और दो की घात एक से अंश में भी गुणा करना पड़ेगा। अब दोस्तों करते क्या है, दो सौ सत्तावन दूनी दोस्तों होता है पांच सौ चौदह। क्या दोस्तों होता है, पांच सौ चौदह होगा। और दोस्तों दो की घात तीन एक चार होगा, गुणे दोस्तों पांच की घात चार हो जाएगा। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से पांच सौ चौदह बटे गुणे में आधार अलग अलग होने पर यदि घात बराबर है तब दोस्तों आधार का आपस में गुणा कर दिया जाता है। अर्थात दोस्तों दो पंचे क्या होगा, दस की घात दोस्तों क्या होगा आपका चार होगा। और दोस्तों पांच सौ चौदह बटे, और दोस्तों जब दस की घात चार को हम चार बार गुणा करते हैं अर्थात दोस्तों यहां से होगा दस घात चार का मतलब दोस्तों क्या, दस गुणे दस गुणे दस गुणे दस, अर्थात दोस्तों होता है दस दहम सौ, सौ दहम एक हजार, एक हजार दहम दोस्तों होता है दस हजार। अब दोस्तों करते क्या है, यानी दस घात चार का मतलब दोस्तों होता है दस हजार अब दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए, अगर दोस्तों हर में चार ज़ीरो है, तब दोस्त दशमलव के बाद केवल चार ही अंक होना चाहिए। और दोस्तों 514 को लिख देने पर दोस्तों केवल अभी तीन अंक है तो हमें दोस्तों चार अंक लाना है दशमलव के बाद। दोस्तों पहले हम क्या मान लेंगे? ज़ीरो मान लेंगे। अब दोस्तों लगाएँगे दशमलव, पहले लगा देंगे ज़ीरो। अब दोस्तों अगर हर में चार ज़ीरो है, तब दोस्तों दशमलव के बाद केवल चार अंक होना चाहिए। जैसा कि दोस्तों ज़ीरो पहला अंक, पाँच दूसरा, एक तीसरा और दोस्तों चार आपका चौथा अंक हो गया। तो दोस्तों आशा करते हैं इस पर, इस पूरे प्रश्न वीडियो में प्रश्न नंबर नौ और प्रश्न नंबर दस अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.